नमस्कार दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल फिटनेस गुरू में आपका हर दिक स्वागत है आज फिर हम आपके लिए एक बहतरीन जानकारी लेके आए हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कि अगर आप इन पांच बातों का खास ख्याल रखेंगे तो पिरेट्स के दोरान आपको कोई तकलीफ नहीं होगी पिरेट्स के दोरान महिलाओं को पिरेट दर्द और कमर दर्द से जूजना पड़ता है पिरेट्स की समशाए महिलाओं को हर महिने होती है और ये कम से कम तीन दिन और ज्यादा से ज्यादा पांच दिन तक बनी रहती है पीरिड्स के दिनों की तकलीफ के बारे में सिकायत तो लगबग हर महिला करती है लेकिन उन दिनों में किस तरह से रहना चाहिए और क्या करना चाहिए इस बात पर सायद ही कोई महिला गौर करती है इस आधुनिक दोर में पीरेट्स की बारे में खुल कर बात करने से लोग कतराते हैं ये समश्या खास तोर पर गामिन इलागों में देखने को मिलती है इसी वज़े से बहुत सी बाते हमें पता ही नहीं चल पाती है पीरेट्स के दोरान जानकारी के आभाओं में कई बार कुछ ऐसी गलतिया हो जाती है जिसका सेहत पर बुरा असर पड़ता है सबसे पहली बात जो आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि आप सही सेनेटरी पैट का इस्तमाल करें पीरेट्स के दिनों में सही सेनेटरी पैट का इस्तमाल करना बहुत जरूरी होता है जो फ्लो को जल्दी और आसानी से सोक ले इसके साथ ही आपको हर 6 गंटे बाद पैट को बदलना चाहिए ताकि इससे किसी तरह का इंफेक्शन नै हो सके दूसरी बात जो आपको ध्यान में रखनी है कि आपको साथ सफाई का खास ज्यान रखना है पीरेट्स के दोरन महिलाओ को अपनी साथ सफाई का बहुत ज्यादा ध्यान रखना चाहिए अपने प्राइवेट पार्ट्स की साथ सफाई अच्छे से कीजिए और हो सके तो पीरेट्स के दोरान गरम पानी से आपको नहाना चाहिए ऐसा करने से इंफेक्शन का खत्रा कम हो जाता है तीसरी पात जो आपको ध्यान में रखनी है वो है केमिकल यूग प्रोडेक्ट्स से आप बचें पीरेट्स के दोरान किसी क्रीम या फिर जेल जैसे केमिकल यूग प्रोडेक्ट्स का इस्तमाल नहीं करना चाहिए पीरेट्स के समय ऐसी चीजों का इस्तमाल करने से इंफेक्शन का खत्रा बढ़ जाता है क्योंकि इन दिनों किसी भी बाहरी चीजों के इस्तिमाल से आपको नुक्सान हो सकता है पीरेड्स के दोना आपको दवाईयों के इस्तिमाल से भी बचना चाहिए पीरेड्स के समय दवाईयों का ज्यादा इस्तिमाल करना हानिकारक हो सकता है कई महिलाई इन दिनों में पेट के दर्द से चुकार पाने के लिए दवाईयों का सेवन करती हैं लेकिन दवाईयों के सेवन से पीरेट्स पूरी तरह से नहीं आते हैं सिर्फ पेट के दर्द में ही आपको अराम मिलता है इसलिए आपको इस समय दवाईयों का सेवन नहीं करना चाहिए पेड़ दर्द को दूर करने के लिए आप देशी नुस्कों का इस्तिमाल कर सकते हैं पांची और अंती बात जो आपको ध्यान में रखनी है वो है डाइट का आपको सही क्याल रखना चाहिए पीरेट्स के दिनों में महिलाओ को ज्यादा मसाले वाले भोजन का त्याग करना चाहिए खाने पीने में दही और ठंडे पानी जैसी ठंडी चीजों का इस्तिमाल नहीं करना चाहिए हेल्दी भोजन के साथ ही हरी सबजियों और फलों का सेवन करना चाहिए तो यदि आप इन बाच बातों का खास ख्याल रख लेंगी तो आपको पीरेट्स के दुरान कोई भी तकलीफ नहीं होगी धन्यवाद